राखी बांधने की शुरुआत कैसे हुई? राखी बहन भाई को क्यों बांधी जाती है? जानने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। वीडियो अच्छी लगी तो ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करें। mahabharat के समय एक बार भगवान कृष्ण की अंगुली में चोट लग गई थी और उसमें से खून बहने लगा था। ये देखकर द्रौपदी, जो कृष्ण जी की सखी भी थी, उन्होंने आंचल का पल्लू फाड़कर उनकी कटी अंगुली में बांध दिया। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन से रक्षा सूत्र या राखी बांधने की परंपरा शुरू हुई। डॉट ऐसे में नारद जी ने लक्ष्मी जी को एक उपाय बताया। तब लक्ष्मी जी ने राजा बलि को राखी बांध अपना भाई बनाया और अपने पति को अपने साथ ले आई। उस दिन श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि थी। तभी से यह raksha bandhan का त्योहार प्रचलन में है। raksha bandhan का भगवान कृष्ण और द्रौपदी से है नाता। इसके बाद द्रौपदी ने अपनी साड़ी को फाड़कर भगवान shri krishna की उंगली में बांधा था। उस समय भी भगवान shri krishna ने द्रौपदी को इसके बदले में रक्षा करने का वचन दिया था। जिसके बाद जब द्रौपदी का चीर हरण होने लगा तब भगवान shri krishna ने द्रौपदी की मान सम्मान की रक्षा की थी। डॉट बहन अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती हैं, जिसे वे उनकी सुरक्षा का प्रतीक मानते हैं। भाई बहन को उपहार देते हैं और उन्हें आशीर्वाद देते हैं। raksha bandhan का त्योहार भारतीय समाज में परिवार के बंधनों को मजबूत करता है और विशेष रूप से बच्चों को पवित्र रिश्तों की महत्वपूर्णता सिखाता है। अगस्त को raksha bandhan का त्योहार मनाया जाएगा। सावन का महीना होता है और शंकर भगवान की कृपा सदैव बनी रहती है। इस खास दिन का इंतजार हर भाई बहन को होता है। इस दिन बहनें भाइयों को रक्षा सूत्र बांधती हैं और उनके सुखी जीवन की कामना करती है। अपनी बहन भाई के लिए लंबी उम्र मांगती हैं। raksha bandhan के दिन राखी बांधते समय कुछ खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। चलिए जानते हैं मुहूर्त का खास ध्यान रखना चाहिए। धार्मिक मान्यता है कि भाइयों को भूलकर भी भद्रा या राहुकाल में राखी नहीं बांधना चाहिए। ऐसा करने से भाइयों को जीवन में कई संकटों का सामना करना पड़ सकता है। काले रंग की राखी raksha bandhan के दिन भूलकर भी भाइयों को काले रंग का रक्षा सूत्र ना बांधें। इससे भाइयों के जीवन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। भाई को लाल, पीले, नारंगी और गुलाबी रंग की राखी बांधना शुभ माना जाता है।
भाई का सिर ढके। राखी बांधने से पहले भाइयों के सिर को किसी साफ कपड़े या तौलिए से ढका हुआ होना चाहिए। साथ ही भाई के दाएं हाथ पर हमेशा कलाई बांधनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से भाई की आयु लंबी होती है और स्वास्थ्य अच्छा रहता है। टूटे चावल का अक्षत ना लगाएं। भाइयों को राखी बांधते समय कभी टूटे चावल का अच्छा नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना जाता है। इसलिए भाई को हमेशा साबुत चावल के दाने से तैयार अक्षत का ही tilak लगाएं।